Welcome to Carb Academy. और आज की क्लास में क्लास आठवीं से जो हमारे स्टूडेंट क्लास नौवीं में आए हैं उनके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। देखो मेरे दोस्त, आप लोग क्लास आठवीं को तो बहुत ही अच्छे से पढ़ाई किए हैं या नहीं भी किए हैं कोई बात नहीं है, लेकिन नौवीं क्लास में मैं आप लोग को बहुत ही अच्छे लेवल से तैयारी कराने वाला हूँ। लेकिन नौवीं में आप आ गए तो आपको कौन सा किताब को पढ़ना है। देखिए, पिछले वर्ष हमारा किताब चेंज हो गया था और इस वर्ष भी किताब चेंज होगा या नहीं होगा, बहुत सारे बच्चों का कन्फ्यूजन है कि सर हम कौन सा बुक को पढ़ें, पुराने वाले को या नए वाले को। उसी की वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे बच्चों का मैसेज आ रहा था। ठीक है, तो देखिए मेरे बच्चों, जो भी आप लोग हिंदी मीडियम में क्लास नौवीं के बच्चे हैं, आप किसी भी राज्य से होंगे, आपको NCERT पढ़ना होता है, क्योंकि NCERT बेस्ट बुक होता है। तो अब आपके पास ये बुक होगा, हो सकता है कुछ बच्चे के पास नए वाले किताब होगा, कुछ बच्चे के पास पुराने वाला होगा। जब हम पढ़ाते हैं तो बच्चे कन्फ्यूजन में पड़ जाते हैं कि सर हम नए वाले पढ़े पुराने वाले पढ़े। जब हम नए पढ़ाते हैं तो कुछ बच्चे बोलते हैं सर नए वाले किताब मेरे पास नहीं है। जब हम पुराने वाले पढ़ाते हैं तो बच्चे बोलते हैं सर न्यू बुक आ गया है तो आप पुराना क्यों पढ़ा रहे हो। तो ये कंडीशन आप लोग के साथ और मेरे साथ भी हो रहा है। उसी की वजह से मैंने आज ये वीडियो बना रहा हूँ और इस वीडियो को आप लोग अंत तक देखिएगा। बहुत ही अच्छे से आप लोग को समझाने वाला हूँ कि आपके पास यदि मोबाइल होगा ना, फ़ोन, जिस जिससे आप लोग मेरा वीडियो देख रहे हो, आपके पास है ना, तो कोई किताब लेने की ज़रूरत नहीं है। मैं आप लोग को पूरा ही बता दूंगा कहाँ से आप अपना न्यू पैटर्न, मतलब जो न्यू किताब आया है NCERT का, आप अपने मोबाइल से ही देख सकते हो। कैसे देख सकते हो, तो उसके लिए मैंने आप लोग को बहुत ही एक ज़बरदस्त मेथड लेकर आया हूँ, जिस मेथड से आप लोग कोई भी हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो, सामाजिक विज्ञान हो, गणित हो या आप लोग को विज्ञान हो, कोई भी किताब आप लोग अपना देख सकते हो, समझ सकते हो। इसमें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो चलो मैं आप लोगों को लेकर चलता हूं और उसी तरह से अपने फ़ोन में देखिएगा कि क्या हमारा NCERT बुक इस बार चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, पता चल जाएगी। ठीक है, तो मैं आपको एक और बात इसी में ऐड कर देता हूं कि देखो, जो पिछले वर्ष हमारा किताब आया था नए वाला, इस बार भी नए वाले बुक से ही आपको पढ़ना होगा। पुराना वाला बुक से आपको क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, तो फिर पुराना वाला बुक पढ़कर क्या करेंगे। आप लोग का एक नए बुक आ गया है, जो हमारा 2023 से 24 में जो बुक चला था वही 2024 से 25 वाला में भी, यानी इस वर्ष भी चलने वाला है। तो कन्फ्यूजन होने की जरूरत है ही नहीं। अब आइए कौन से प्रश्नावली को पढ़ना है और कौन से नहीं पढ़ना है। ये जो हम किताब लिए हैं ये पुराना वाला किताब है। ठीक है, तो आइए मैं नया वाला किताब के पास लेकर चलता हूँ आप लोग। तो देखिए, उसके लिए मैंने लेकर आ गया आप लोग को अपने टैब पर। टैब या आपके पास फ़ोन होगा तो फ़ोन, ठीक है। तो ये देखिए गूगल पर हम गए, आपके पास गूगल होगा ना, बिल्कुल होगा। तो आप लोग क्या करिए, गूगल पे लिखिए NCERT, एन, ध्यान से देखिएगा, सही दिख रहा है, नहीं दिख रहा है? क्लीन दिख रहा है ना? हाँ सही दिख रहा है। लिखिए N C E R T, N C R T official website, O double F I C I A L official website, W E B, देखो ऊपर वेबसाइट आ गया ना, वेबसाइट ऊपर जो दिख रहा है ना ये वाला, रुको एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं थोड़ा आप लोगों को बताऊंगा। हाँ ये देखो, ये ना ऊपर मैं लिखा हूँ गूगल पे N C R T official website, आपको अपने फ़ोन में लिख देना है। और यहाँ पर देखो सर्च बार है, यहाँ पर यह दिख रहा है ना ये वाला, यहाँ पर सर्च कर देना है। सर्च कर दिया मैंने, ये देखो सर्च कर दिया। सर्च करने के बाद देखो यहाँ पर NCERT आया है। क्या है? NCERT। NCERT के ठीक नीचे जाइए, यहाँ लिखा है ना टेक्स्ट बुक पीडीएफ एक से लेकर बारह तक। कहाँ तक है? एक से लेकर बारह क्लास तक है। तो आपको यहीं पर टच कर देना है। टच कर दिया मैंने, टच करेंगे ये देखो खुल करके आ गया। अब जैसे खुल करके आया है ना, थोड़ा सा ऊपर जाओ, थोड़ा सा ऊपर, थोड़ा सा ऊपर, यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा है, कोई बात नहीं। कहाँ दिखेगा भाई? यहाँ पर ये देखो सेलेक्ट क्लास है, सेलेक्ट सब्जेक्ट है और सेलेक्ट सब्जेक्ट टाइटल। अब इसका मतलब क्या है भाई, आपको कौन से क्लास को लेना है। तो हम लोग क्लास नौवीं के लिए ले रहे हैं ना, तो क्लास नौवीं के लिए यहाँ पर टच करेंगे। यहाँ देखो ये एरो का साइन बना है ना ये वाला, इस पर क्लिक कर देंगे एरो पर। कौन सा क्लास लेना है? देखो क्लास एक से लेकर के सभी क्लास का है, एक से लेकर बारह तक है। आप कोई भी क्लास में होंगे आप देख सकते हैं। ये देखिए हमारा क्लास नौवीं का आ गया, तो क्लास नौवीं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। कर लिए, यहाँ हम क्लास को क्लास नौवीं सेलेक्ट कर लिया। अब सेलेक्ट सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कौन सा भाई? मैथ, तो मैथमेटिक्स कर देंगे, हो गया। अब select book title, book title का मतलब है कि हिंदी में कि इंग्लिश में। हम लोग के हिंदी में है ना, तो यहाँ एरो पर क्लिक करेंगे और यहाँ हिंदी क्या होता है, इंग्लिश होता है मैथमेटिक्स और हिंदी होता है गणित, तो गणित यहाँ पर कर लेंगे। ये देखो मैंने कर लिया। अब यहाँ लिखा है गो, तो गो पर क्लिक कर दो। मैंने जैसे गो पर क्लिक किया, ये देखो नए जो बुक आया है ये देखो आ गया, आ गया। यही नया वाला किताब है। देखो सिर्फ हमें बारह चैप्टर पढ़ना है, पहले शायद पंद्रह पढ़ना था, अब हम लोग को सिर्फ बारह पढ़ना है। अब कौन कौन से पढ़ना है, क्या क्या करना है, अपने मोबाइल में आप खुद समझ सकते हो, देख सकते हो, मेरे को बताने की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं ऐसे ही एक दो चैप्टर को देख लेता हूँ कौन कौन चैप्टर में कितना पढ़ना है। सबसे पहले देखिए ये चैप्टर वन है। चैप्टर वन पर क्या करेंगे, ओपन करेंगे। यहाँ पर देखो मैंने ओपन कर लिया, ओपन करेंगे, ये देखो नीचे आएंगे, खुल गया। अभी खुल रहा है, थोड़ा नेट स्लो चल रहा है मेरे लगता, नहीं नहीं नेट सही चल रहा है। अब यहाँ पर देखो जैसे हमने चैप्टर वन पर क्लिक किया ओपन आ गया, तो ओपन पर क्लिक कर देंगे। मैंने ओपन पर क्लिक कर दिया।
अभी वो ओपन हो रहा है, डाउनलोड हो रहा है, ऊपर में देखो डाउनलोड हो रहा है, ठीक है। ये देखो डाउनलोड होकर के आ गया अध्याय एक, अध्याय एक, और यहाँ देखो क्या लिखा है भाई, पूरा किताब ही आ गया, देख रहे हो ना, पूरा किताब ही आपको डाउनलोड हो गया। देखो हम चलते हैं प्रश्नावली एक दशमलव एक में। सबसे पहले ये उदाहरण भी है, सारे हैं, किताब ही आपको खुल गया नया वाला किताब, ठीक है। देखो प्रश्नावली एक दशमलव एक आपको आ गया सामने, आया, ये देखा आपने। आगे जाएंगे एक दशमलव दो में, थोड़ा इसको बड़ा कर लेता हूँ, एक दशमलव दो में जाता हूँ, ये देखिए हमारा एक दशमलव दो आ गया, आ गया। अब आगे बढ़ते हैं और आगे एक दशमलव तीन में जाता हूँ, एक दशमलव तीन बढ़ते जाओ, आपके पास तो आपको पता लगेगा और कैसे क्या करना है। देखो एक दशमलव तीन आ गया, आ गया। आगे बढ़ते हैं, ये देखो एक दशमलव चार आ गया, आया। देखो एक दशमलव चार में पुराने वाले बुक में हमारा कुछ संख्या रेखा पर कुछ दर्शाना रहता था, लेकिन अब उसको हटा दिया गया है, ठीक है। पहले एक दशमलव चैप्टर एक में हमको लगता है कि एक दशमलव छः तक पढ़ना था, लेकिन अब एक दशमलव पाँच तक ही पढ़ना है, तो पहले से एक चैप्टर को हटा दिया गया है, कम कर दिया गया है, ठीक है। तो इन बातों को आप लोग समझिए, ठीक है। और ऐसे ही आप कोई भी बुक को, नया वाला जो बुक आ रहा है हमारा NCERT ऑफिशियल वेबसाइट का, देखो यहाँ पर लिखा भी है NCERT not be republished, मतलब कोई अब रिपब्लिश नहीं कर सकता, ठीक है, NCERT को। यही हमारा NCERT न्यू बुक है, समझ में आ गया, देख सकते हो ना। ये रहा हमारा चैप्टर वन, ये रहा हमारा चैप्टर वन, ओके। चलिए अब मैं इसको थोड़ा बैक कर लेता हूँ। अब मान लो कि चैप्टर टू देखना है तो चैप्टर टू पर क्लिक कर देंगे, चैप्टर टू पर गए, नीचे जाएंगे, ओपन कर देंगे यहाँ पर, ओपन। ओपन करने के बाद हमारा अभी खुलेगा, अभी डाउनलोड हो रहा है, डाउनलोड हो गया, चैप्टर टू आ गया, देखो चैप्टर टू। ऐसे ही आप अपना न्यू NCERT बुक को देख सकते हैं, हमारा क्या चेंजिंग हुआ है क्या नहीं हुआ है, ठीक है। बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान, आप लोग हर चीज़ चेक कर सकते हो, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को नहीं? चलो बढ़िया, चलो समझ में आ गया सबको, सबको समझ में आ गया कैसे क्या करना है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। आराम से यहाँ पर सेलेक्ट क्लास करिए, सेलेक्ट सब्जेक्ट और सब सेलेक्ट बुक टाइटल, मतलब हिंदी में कि इंग्लिश में, जो करना होगा आप कर लीजिए। गो पर क्लिक करिए, पूरा आपको दिख जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप लोग अपना NCERT ऑफिशियल वेबसाइट से आप लोग पूरा नए वाला बुक को देख सकते हैं, ठीक है ना। तो जिन बच्चों को क्लास नौवीं का क्लास ज्वाइन करना है, जल्द से जल्द ज्वाइन कर ले। आपको यहाँ पर नंबर लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर लिख दूँ चलो नंबर लिख दूंगा, ठीक है। यहाँ पर देखो नंबर चल रहा है, यहाँ पर नंबर पे कॉल करके अपना क्लास नौवीं का गणित, गणित, विज्ञान, all subject अपना स्टार्ट कर सकते हो। मात्र चार सौ निन्यानवे में पढ़ा रहा हूँ, जिनको पढ़ना है ज़रूर पढ़ें। Thank you so much.